बोले श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमार होए। श्री बाहमती कहे साथ जी, भया चर्चा का वखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए इन तखत, लाल आगे आए इन तखत। यह खेल देखन की इच्छा उपजाई दोए, अक्षर और शयन को आदि अनादि फल कहियो सोए, आदि अनादि फल कहियो सोए। ताके तीन तकरार कहे।
सभी सुंदर साथ को प्रणाम। आज बीतक के तीसरे दिन हम इस समय पे प्रारंभ करने जा रहे हैं, जब दुनिया में हर कोई किसी काम में व्यस्त है, हर कोई संसारिक अपने कार्य में ही वो लगे हुए हैं, और हम आज इस स्थिति में यहाँ ज्ञानपीठ के प्रांगण में आते हुए हम बीतक की चर्चा सुनने के लिए बैठे हुए हैं। बीतक की चर्चा के दूसरे दिन में हमने उस परमधाम के मूल मिलावे के विषय में जाना, जहाँ से एक लीला प्रारंभ होती है, जहाँ अक्षर ब्रह्म और सखियाँ अपनी अपनी इच्छाओं को कारण मानते हुए इस संसार और इस ब्रह्मांड की रचना होती। अक्षर ब्रह्म अनादि उस सृष्टि के उस लीला को जानना चाहते हैं और वो सखियां हैं जो अक्षर ब्रह्म की दुखमयी लीला को पहचानना चाहते हैं, उसको भोगना चाहते हैं। तब जाकर इस ब्रह्मांड की रचना का कोई कारण बनता है और धामधनी उन सखियों को अपने साथ अपने कदम में बिठाते हैं और वो कहते हैं, कदम तले आओ मिल, तो तुम लोग मेरे कदम तले आकर बैठ जाओ और मैं तुम्हें अब जाकर इस माया के खेल को कदम तले ही बिठाते बिठाते तुमको दिखाऊंगा। तब जाकर यहाँ पे तीन तकरार की बात आती है। तीन तकरार में सर्वप्रथम आता है ब्रज की खेल।
ब्रज की खेल जो कहा जाता है, जहाँ पे बाल लीला, जहाँ ग्यारह बरस और बावन दिन की लीला होती है। इस चौपाई का जो साधारण सा अर्थ है कि तीन तकरार कौन कौन सा है। तीन तकरार ब्रज, रास तथा जागने की लीला को कहा गया। ये तीन तकरार कहाँ कहाँ पे हुआ वो बताएंगे।
सो भय तीनों इंड।
तो ये भी तीन ब्रह्मांड में हुआ है। ऐसा जो तीन खेल है ज़्यादातर यदि पूछा जाता है तो हर कोई यही कहता है कि जो ब्रज और जागने की लीला हो रही है वो लीला इसी काल माया के ब्रह्मांड में किया गया। लेकिन बीतक की ये चर्चा और चौपाई कह रही है कि तीन लीला और तीन ब्रह्मांड पे हुआ। तो इसका खुलासा भी यहाँ पे आगे जाकर हमारे वाणी और वितक करेगी।
पहले ग्यारह बरस।
तो इस प्रकार से जो तीन ब्रह्मांड और तीन लीला जिस प्रकार से इस ब्रह्मांड में हो रहा है, और जो ग्यारह बरस की बात यहाँ पे कही गई है वो स्वयं ब्रज लीला के विषय में बात हो रही है। लेकिन ये जो ब्रह्मांड बनी और जिस प्रकार से लीला हुआ वहाँ पे वितक कहती हैं जिस प्रकार से एक बाजीगर है अपने अंदर से एक परिंदा को निकालता है तथा उसको तुरंत गायब कर देता है, उसी प्रकार से जो अक्षर ब्रह्म है इस लीला को उत्पन्न करते हैं तथा इसको लय में मिटा देते हैं। ये किसी को पता नहीं है कि कब वो इस सृष्टि को उत्पन्न करते हैं और कब लय करते हैं। उसी प्रकार से अब स्थिति होती है तीन तकरार की, जहाँ पे पहले दिन है जो पहला दिन कहा जाता है उसको ब्रज कहा जाता है। ब्रज की लीला शुरुआत कब होती है? जब ग्यारह वर्ष और बावन दिन के शुरुआत में वहां पे कौन लीला करने जा रहा है? स्वयं धामधनी उस परम धाम से इस धरती पे आकर लीला करने जा रहे हैं, परंतु क्या उससे पहले ही क्या धनी उस शरीर पे प्रवेश करते हैं या नहीं? प्रकाश हिंदुस्तानी जो वाणी के रूप में अवतरित हुआ है हफ्सा के जेल में, वो क्या कहते हैं? तो यहाँ पे धामधनी वाणी के रूप में एक चौपाई के रूप में कहते हैं, ये जो वाणी है या विद उपजो सब संसार, दिखाने को सब विस्तार। जो ये संसार रची गई है वो किसको दिखाने के लिए और किसको समझाने के लिए? ये जो विस्तार रूप से समझाने के लिए उसी ब्रह्म सृष्टि को जो उस खेल से आई है, जो आज्ञा है धनी हम पर, त्यों जानो हम है गोकुल घर। तो वो गोकुल के घर में अपने आप को ब्रिज वधु पाती हैं।
जो अपने आप को ये सोच रहे हैं कि मैं अभी परमधाम में हूँ, जब धनी ने ये कहा कि अब फरामोशी का लीला शुरू होने वाला है, तुरंत जब वो वहाँ बैठकर धनी की आंखों में देखते हैं और पर्दा रूप में जब उनको माया का खेल दिखाई देता है, अर्थात जब आज्ञा हुई, तब उन्होंने क्या देखा? तुरंत अपने आप को गोकुल के उस घर पे देखा, अपने आप को गोपियों के रूप में देखा। तब जाकर वहां पे ब्रज की लीला जो गोकुल में हो रही है, अभी वो ब्रज में पहुंचे भी नहीं है। तो उस समय की बात है जब राधिका, जब गोपियां तथा वहां पे अब किसको ढूंढती है, स्वयं उनके अस्तित्व जो है अब स्वयं राज्य को वहां पे ढूंढ रही है। राज्य वहां पे किसके रूप में आया है? यहाँ पे हम देखते हैं सब संसार में हर कोई कृष्ण जी के लीला को जानता है, हर कोई गोपियों की जो लीला होती है उसको याद करता है और उसी वृंदावन में जाने की इच्छा करते हैं। लेकिन वो कृष्ण जी कौन थे, वो गोपियां कौन थी और वो जो राधा है वो कौन थी, किसी को पता नहीं। आज दिन तक ये प्रश्न उठता है कि जो राधा के साथ जो कृष्ण जी ने प्रेम किया, आज दिन तक उन दोनों के शादी ना होकर क्यों श्री कृष्ण जी ने कोई दूसरे के साथ ही शादी किया? इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं, इसी प्रश्न के अंदर पे यदि गहराई पे जाएंगे तब जाकर हमें त्रिधा लीला के विषय में भी पता चलेगा। वरना सिर्फ दुनिया के जो चक्कर है, कृष्ण जी को परमात्मा के रूप में हम मानते तो हैं, लेकिन कब तक और किस लीला को हम परमात्मा के रूप में मानते हैं आज दिन तक हमने जाना नहीं। लेकिन तारतम और वितक के जो भेद है उसी के द्वारा हमने ये जाना कि कृष्ण जी के अंदर ग्यारह बरस और बावन दिन की लीला होती है। हाँ, उस समय में ब्रज की लीला को कहा गया है और उसी में स्वयं Prannath जी ने लीला किया है, इसीलिए उनको धामधनी के रूप में कहा है। लेकिन जब ग्यारह बरस और बावन दिन बीत जाता है तब जाकर उनको जब उनकी आवेश शक्ति को खींच लिया जाता है, तब कृष्ण जी के अंदर क्या रह जाता है? सिर्फ विष्णु जी के शक्ति रह जाती है, विष्णु जी के स्वरूप रह जाता है। उस समय वो सिर्फ विष्णु के अवतार होते हैं, ना कि वो कोई Prannath है, वो नहीं राज्य है। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि ग्यारह बरस और बावन दिन की जो कृष्ण जी हैं, जो शरीर के ऊपर ही नाम है, हाँ, उनको हम परमधाम के परमात्मा के रूप में कहते हैं ग्यारह वर्ष और बावन दिन के, लेकिन बाद में हम उनको परमात्मा नहीं कहते। शुरुआत में अब जब हम जाते हैं वाणी के कथन की ओर, तब वहाँ पे धामधनी कहते हैं, जो नींद में उपजे सुपन, जिस प्रकार से नींद में हम सपना देखते हैं और सपने में हम क्या देखते हैं, स्वयं अपने रूप को देखते हैं। कोई एक रूप बना लेते हैं, एक रंग बना लेते हैं और हूबहू जिस प्रकार से आज हम खुद को शीशे में देखते हैं उसी प्रकार से स्वप्नों में भी हम अपने आप को देखते हैं। उसी प्रकार से वो कहते हैं जो उपजे स्वप्न में उसी प्रकार से धामधनी अब सखियां कहती हैं, वो कहते हैं ब्रिज वधुजन, अब हम ब्रिज वधु के तरह ही वहां पे उत्पन्न हो जाते हैं। वो स्वप्न की तरह ही उन्होंने क्या किया, उसी प्रकार से अपने आप को देखा, क्योंकि अभी भी परम धाम में परात्म कहाँ पे है, अभी भी परात्म स्वयं राज्य के सामने बैठे हुए हैं और राज्य के सामने बैठते हुए उनके दिल जो पर्दा माया रूपी पर्दा है उसमें वो स्वप्न देख रहे हैं और जो स्वप्न दिखाई दे रहा है वो स्वप्न के कारण ही आज जो हम ये कहते हैं कि परात्म की जो आत्मा है वो आत्मा यहाँ पे आए हुए हैं, लेकिन वो परात्म इस धरती पे नहीं आ सकती है। उस परम धाम की एक कण भी यहाँ धरती पे नहीं आ सकती, क्योंकि जो सत है वो माया का नहीं हो सकता। जो सत है इस दुनिया झूठा है और झूठा और सत्य कभी भी मेलन नहीं हो सकता। इसलिए कहा जाता है कि यदि उस ब्रह्मांड का यदि कण आता है तो ये ब्रह्मांड पूर्ण नष्ट हो जाता है। यदि सखी आ जाए, यदि स्वयं पूर्ण ब्रह्म परमात्मा आ जाए तो क्या ये दुनिया और ब्रह्मांड रह सकती है? तो इसीलिए हम सिर्फ इतना कहते हैं कि धाम धनी के जो शक्ति है, जो आवेश शक्ति है, वो यहाँ पे कार्य करते हैं, ना कि स्वयं पूर्ण ब्रह्म परमात्मा यहाँ पे आते हैं। उसी प्रकार से सखी और श्यामा जी की भी सुरता रूप में वो आए हुए हैं, ना कि वो स्वयं आए हुए। जिस प्रकार हम जब टीवी के ओर देखते हैं, लड़के क्रिकेट मैच देखते हैं तो लड़कियां सीरियल देखती हैं, और हम जब बैठते हुए जब उस दृश्य को देखते हैं, हर दृश्य को देखने के बाद उस पर्दे में लगता है कि हम ही वहाँ पे कुछ कार्य कर रहे हैं। यदि क्रिकेट में कोई चौका और छक्का मारता है तो हम जोश में खड़े हो जाते हैं, जैसे लगता है कि हम, हमने खुद कार्य किया है। उसी प्रकार से जब सीरियल में कोई सास बहू को मारते हैं तब खुद के आंखों से आंसू झरते हैं। तो वहाँ पे कोई कार्य आपको कोई नहीं मार रहा, ना ही आपने चौका और छक्का मारा, परंतु वहाँ पे आपका जो हृदय है वो जुड़ गया। उसी प्रकार से जो सुरता है परम आत्मा का और जो श्यामा जी का है और जो अक्षर ब्रह्म का है, वो स्वयं धाम धनी के दिल के अंदर जो पर्दा बैठा है उसमें देखते हुए जब उनकी मन जुड़ जाती है, तब उनको लगता है कि इस संसार में अब वो गोपियों के रूप में आई हुई हैं और तब जाकर 11 बरस और 52 दिन की लीला यहाँ पे करती है। तो इस प्रकार से जब वो अपने आप को इस दुनिया पे ढूंढती है, देखती है, तो वहाँ धामधनी क्या कहते हैं? धामधनी यही कहते हैं कि जो सखियां हैं, उठते ही वो ये देखते हैं कि उनकी मन में इच्छा उत्पन्न होती है। मन में ये इच्छा उत्पन्न होती है कि धनी कहाँ पे है, वो धनी कहाँ पे है जिसको मैंने छोड़ के इस धरती पे आया। अब धनी कहाँ पे है, अब जाकर हम आगे बढ़े और वहाँ पे धामधनी ये कह रहे हैं, कंस के बंद है देवकी और वासुदेव। वासुदेव और देवकी कंस के बंधन में है, कारागार पे है। और वो क्यों है ये हम सबको पता है। देवकी स्वयं कंस की बहन है। वो इतना प्यार करते हैं कि स्वयं अपने दोस्त को वो अपने बहन को शादी करवा देते हैं और अब खुद रथ चलाते हुए वो उनके मायके तक पहुंचाने के लिए रथ को चलाते हैं। लेकिन रास्ते पे आकाशवाणी होती है और आकाशवाणी में ये सुनाई देता है कि देवकी के आठवें पुत्र के रूप में तेरा स्वयं काल आएगा। जब काल की बात सुनाई देती है तो बड़े से बड़े लोग भी भय के कारण कांप जाते हैं। वो कंस जो एक मानव शरीर ही है, उसमें भी अब क्या उत्पन्न होती है? जो असुर की वृत्तियां हैं वो उत्पन्न होने लगती है। जो कारण है यदि मैं उसी को मिटा दूं तो कार्य कभी हो नहीं सकता। तो जब कंस ने ये सोचा तो खुद की बहन को भी अब कारागार में रखने के लिए वो सोचता है और घिसाटते हुए अपने बहन और वासुदेव को, वसुदेव जी को वो कारागृह पर ले जाते हैं। समय बीतता है, छह पुत्र उत्पन्न होते हैं और छह पुत्र उत्पन्न होते होते सब जन्म लेते दिन में ही वो कंस है जो अपने ही भांजे को मार देते। वहां पे काल है। अब जिस प्रकार से यदि कंस को यदि सच में ज्ञान होता, यदि कंस को यदि सच में उसने Veda और शास्त्रों का अध्ययन किया होता, उसको भी पता है कि हर कोई आत्मा है, हर वो भी कहता है अंतिम में जब कंस जब कंस और सब सातवें पुत्र के बाद जब आठवें पुत्र को वो ढूंढता है, आठवें पुत्र के रूप में वहां पे कौन मिलते हैं? वहां पे सिर्फ एक कन्या मिलती है जो योग माया की शक्ति के रूप में वहां आती है। और जब कंस वो आठवें पुत्री को भी घसीट के मारता है, तब योग माया का शक्ति वहां पे दृश्य देखते हुए वो कहते हैं कंस को कि जो तू कार्य कर रहा है ये पाप पूर्ण है और घड़ा तेरा भर चुका है। अब जो मारने वाला व्यक्ति है वो स्वयं कहाँ पे उत्पन्न हो चुका है? वो दूसरे गांव पे उत्पन्न हो चुका है और तुझे मारने के लिए वो स्वयं आएगा। तब जाकर वो ज्ञान की बात करता है, अपने बहन को ये कहता है जो होना है वो तो हो गया, जो होना है वो हो गया, आज जो है उसमें खुश मनाओ। कंस ये कहता है कि अब सब कोई आत्मा है, जो शरीर है वो तो दिखता है बस, और जो मैंने तेरे पुत्र को मारा ये मत समझना कि मैंने तेरे पुत्र को मारा, मैंने तो उसका कर्म का सिर्फ फल दिया है और जो कर्म का फल उसका था उसने भोग किया। जब कंस इस प्रकार की बातें करता है तो कंस की मुंह में ऐसे ज्ञान वाली बात शर्मसार करती है। उसी प्रकार से आज की जो समाज है, आज हमारे समाज में भी कंस है। हर कोई जब गलती कर देता है तब जाकर वो क्या करता है, हर कोई एक दूसरे को प्रवचन देता है, वो ज्ञान गुण की बातें करता है कि हाँ संसार की माया में फंसना नहीं चाहिए, संसार से हमें परमात्मा की ओर जाना चाहिए और परमात्मा का ध्यान करना चाहिए। लेकिन फिर भी वही कंस है जो यही कार्य करता है। तो इस प्रकार के कंस हम भी बन रहे हैं और हम भी उसी प्रकार से ज्ञान गुण की बात तो देते हैं, लेकिन उसी ज्ञान को हम खुद नहीं लेते। लेकिन वो देवकी है और वो वसुदेव है जो क्षमा वर्णन को चाहिए छोटन को उत्पात, या रही हरि को कहे जो भृगु मारिलात। तो यहाँ पे क्षमा का जो उदाहरण दे के समझाया है कि क्षमा कौन दे सकता है, क्षमा वही सबसे बड़ा जो धर्मात्मा होते हैं वही दे सकते हैं। क्षमा लक्षण क्या है? धर्म का लक्षण क्षमा भी है। उसी प्रकार से अब देवकी और वसुदेव जी भले उनके खुद के पुत्र को उन्होंने मारा था, लेकिन कंस को वो माफ कर देते हैं। इसको कहते हैं क्षमा का धर्म निभाना। अपने खुद के पुत्र को मारते हुए भी कोई यदि इस प्रकार से क्षमा दे सके तो उसको धर्मात्मा कह सकते हैं। इसीलिए वसुदेव एक धर्मात्मा थे और देवकी भी एक धर्मात्मा थे। धामधनी कहते हैं सूरत विष्णु के चतुर्भुज सोए और दियो दर्शन वसुदेव को सोए। वहां पे यह कह रहे हैं कि चतुर्भुज स्वरूप रूप में अब स्वयं विष्णु भगवान आठवें पुत्र के रूप में आते हैं और वो किसको दर्शन देते हैं? वसुदेव जी को। और सामने देवकी बैठे हुए हैं तो देवकी को भी दर्शन होता है। लेकिन जब दर्शन चतुर्भुज के रूप में उनको मिल रहा होता है, चतुर्भुज स्वरूप यदि पौराणिक रूप से हम पहचानते हैं तो हम यही देखते हैं सीरियलों में कि सीरियल में चार भुजाएं हैं और चार भुजाओं में हम शंख, चक्र, गधा और कमल के एक फूल दिखाई देते हैं। लेकिन क्या इस प्रकार से कोई दर्शन दे सकता है या नहीं, ये एक वार्तालाप की विषय है। लेकिन वैदिक भाषा में इसी को किस प्रकार से वर्णन किया गया? वैदिक भाषा में ये कहते हैं कि चार भुजाएं तो नहीं होती, लेकिन उस शरीर के अंदर स्वयं जो कमल है वो ऐश्वर्य के प्रतीक के रूप में आया है, जो शंख है वो ज्ञान के रूप में आया है, जो चक्र है वो एक संगठन के रूप में आया है। उसी प्रकार से जो गधा है वो बल और पराक्रम के रूप में आया है। तो ये जो चतुर्भुज गुण है उनके अंदर धारण करते हुए उन्होंने दर्शन दिया। इस प्रकार से वो वर्णन करते हैं। और वर्णन करते हुए जब वो विष्णु भगवान के अवतार हैं और वो कहते हैं कि तुम जो देवकी हो और जो वसुदेव हो, सिर्फ इसी जन्म में मेरा माता और पिता नहीं हो। जब पहले मनवंतर था उस समय में भी तुमने कुछ तप किया था, उसी तप को याद दिलाने के लिए आज मैं फिर से अवतार के रूप में प्रकट होकर तुमको याद दिलाने के लिए ये बात कह रहा हूं। उस समय में तुम पृश्नि और सुतपा, तो सुतपा के रूप में वो वर्णन आता है। सुतपा और पृश्नि जब वो लोग को स्वयं ब्रह्मा जी तप करने के लिए कहते हैं, तो तप करते हुए वो स्वयं शेष नारायण को खुश करते हैं और शेष नारायण को जब खुश करते हैं तब वो वर मांगने के लिए कहते हैं। तब पृश्नि और सुतपा ये कहते हैं, माया के जो आवरण है Adi-Narayan के, तो Adi-Narayan को वो माया के स्वरूप में वो वर नहीं मांगते अपना, वो मोक्ष के रूप में धारण नहीं करना चाहते, वो मुक्त होना नहीं चाहते। वो मांगते हैं तो माया का ही चीज। और वो क्या मांगते हैं कि हमें स्वयं विष्णु के रूप में जो आप हैं वैसे ही मेरा भी पुत्र हो।
तब जाकर Adi-Narayan ये सोचते हैं, विष्णु भगवान ये सोचते हैं कि इस ब्रह्मांड में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं जो मेरे जैसा हो, जिसको हम कहते हैं भगवान, वो कोई भी नहीं। इसीलिए वो कहते हैं कि तेरे पुत्र के रूप में मैं स्वयं अब अवतरण करूंगा। इसीलिए कृष्ण जी गीता में कहते हैं, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर् भवति भारत यदुत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। वो कह रहे हैं कि जब जब धरती पे पाप बढ़ेगा और पुण्य का ह्रास होगा, तब तब मैं इस धरती में धर्म को स्थापित करने के लिए जन्म लूंगा। अब जन्म किस प्रकार से लिया जाए, कोई ना कोई कारण तो होना ही चाहिए, तब जाकर ये कारण बना और कार्य के रूप में वो स्वयं पुत्र के रूप में देवकी और वसुदेव के रूप में आते हैं, पृश्नि और सुतपा के रूप में आते हैं। और दूसरा जो अवतार वो आते हैं वो वामन रूप में आते हैं। वामन रूप में भी उन्हीं के पुत्र के रूप में वो आते हैं इस धरती पे। और वामन रूप किससे उत्पन्न होता है? कश्यप वसुदेव जी के रूप में और अदिति स्वयं देवकी जी के रूप में। तो इस प्रकार से वो बता देते हैं कि तुमने किस प्रकार से जन्म लिया और मुझे अपने पुत्र के रूप में पाया। वामन देव, हम हर कोई को पता होगा कि वामन कौन है। विष्णु भगवान के ही एक अवतार वामन देव को कहा जाता है। वामन जी की एक कहानी बहुत प्रसिद्ध है बलि राजा के विषय में। जब बलि राजा के विषय में हम जाने तो वो कहा जाता है संसार में कि एक बहुत दानवीर राजा थे। भले ही वो असुर कुल के थे लेकिन वो दान देते थे। तो इस प्रकार से जब वामन देव थोड़ा बड़े हो जाते हैं और भिक्षा मांगने के लिए चल देते हैं तो अपने स्वरूप के बताने के लिए अब वो स्वयं बलि राजा के पास भिक्षा मांगने जाते हैं। जब भिक्षा मांगते हैं तो वामन देव को देखते हैं। वामन क्या है? वामन यानी छोटा कद का, छोटा कद का व्यक्ति को वामन कहा जाता है। तो वो वामन जो देव है वो आने के बाद बलि राजा कहते हैं जो आप चाहो मैं दूंगा। तो वामन जी कहते हैं मुझे चाहिए सिर्फ तीन पग की भूमि, वो या क्या राजन तुम दे सकते हो? तब बलि राजा खुशी खुशी कहते हैं कि हाँ मैं वादा करता हूँ कि तीन पग की भूमि मैं आपको दूंगा। तब जाकर वो अपने स्वरूप को प्रकट करते हैं और एक पग में कहा जाता है कि वो पूरा ब्रह्मांड को ले लेते हैं और दूसरे पग में वो अंतरिक्ष को समा लेते हैं, लेकिन तीसरा पग रखने के लिए कहीं जगह नहीं है।
तब जाकर वो कहते हैं, हे राजन, तेरा जो वादा है उसको निभाओ। तब जाकर उस बलि राजा के पास कुछ नहीं रहता, तो वो क्या करते हैं, वो स्वयं अपने सिर को आगे रखते हैं और जो विष्णु के अवतार में वामन देव आए हैं वो उनका पैर उनके सिर पर रख देते हैं। तो इसीलिए आज दिन तक बलि राजा जो दानी राजा के रूप में उनको जाना जाता है इसी कारण से। और अब तीसरा जो अवतार हो रहा है उस प्रकार से यहाँ पे वासुदेव के रूप में अब स्वयं कौन आए। बाद में ग्यारह वर्ष और बावन दिन के बीच में जब नामकरण संस्कार होगा उनका नाम कृष्ण जी के रूप में लिया जाएगा, लेकिन अभी विष्णु जी के अवतार के रूप में वो अभी वसुदेव के पुत्र होने के कारण सिर्फ वासुदेव है, ना कि वो कृष्ण है। तो ये जो भेद है हमें कौन बताता है? जो तारतम आया हुआ है यही ब्रह्म ज्ञान उस समय पे नहीं था, वरना आज जो हम तारतम ज्ञान लेके बैठे हुए हैं सब हर कोई कृष्ण जी को परमात्मा के रूप में मानते हैं, हर कोई परमधाम जाना चाहता है, लेकिन क्या कृष्ण जी को पूछते पूछते हम परमधाम जा सकते हैं नहीं? तो इसी का भेद खोलने के लिए ये बताया गया कि जो विष्णु जी लीला कर रहे हैं इसको खोलना पड़ रहा है। तब जाकर अब जो चतुर्भुज की लीला हुई, अब वहां पे सबको पता है कि आठवें जो पुत्र है उसको भी मारने के लिए कौन आएगा? स्वयं कंस जो मामा है वो मारने के लिए आएगा। तो देवकी जी रोते हुए बिलखते हुए अपने पुत्र को कहते हैं कि आप जो अपना स्वरूप है उसको ढक लीजिए, हम आपको रक्षा नहीं कर सकते। तब स्वयं वासुदेव जी अब क्या कहते हैं कि मुझे नंद के घर पे ले जाना, नंद के घर में एक पुत्री पैदा हुई है और उस पुत्री को यहाँ पे लाना। तब वो स्वयं दो भुजा के रूप में हो जाते हैं और जब दो भुजा के रूप में उनको स्वयं वसुदेव जी पकड़ते हैं तब उनके जो हाथ का बंधन है, जो पैरों का बंधन है तथा जो द्वारपाल में बैठे हुए लोग थे वो गहरी नींद में सो जाते हैं। कहने का तात्पर्य यहाँ पे ये है कि यदि कोई उस शक्ति को जो योग माया के ब्रह्मांड से आई हुई है, उस शक्ति को भी यदि वो अपने दिल पे धारण करते हैं तो इस माया के जो शक्ति है जिससे हमारा हृदय बंधन से मुक्त नहीं हो पा रहा, वो बंधन भी मुक्त हो जाएगा। जो द्वारपाल हमारे हृदय पे काम क्रोध के रूप में खड़े हुए हैं, वो काम क्रोध लोभ मोह भी क्या हो जाएंगे, वो भी सो जाएंगे। और धीरे धीरे जिस प्रकार से गोपियां ब्रज की लीला को पार करते हुए रास में चली जाते हैं, हाँ उसी प्रकार से हम भी उस कारागार को पार करते हुए आगे की ओर बढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार से अंदर की बातें ये बताई गई। तो धीरे धीरे जब कारागार को वो पार करते हैं, तब यमुना जी के जो बाढ़ आई होती है तो उनको भी पार करते हुए वो गोकुल में पहुंचते हैं और गोकुल में हर कोई योग माया की जो नींद है उसमें पूर्णतया मग्न है। वहाँ यशोदा मैया के बगल पे ही एक कन्या जन्म लिया है अभी अभी, और उन यशोदा मैया को तक पता नहीं कि वो कन्या है या बालक है। तो जब ये पता नहीं है तो नंद जी के घर में जब वसुदेव जी पहुंचते हैं तो वसुदेव जी अब वासुदेव को रखते हैं और उस कन्या को ले आते हैं। अब घटना जब कंस का हो जाता है, कंस जब उस कन्या को भी मारने की कोशिश करते हैं, तब कड़ी यहाँ पे जुड़ती है। अब जाकर क्या होता है, अब जाकर यहाँ कहा कहते हैं, मूल सूरत अक्षर की जह जिन चाहिया प्रेम सनेह, सो सूरत धनी को ले आवेश नंद घर कियो प्रवेश। जब तक वो नंद के घर में प्रवेश नहीं किया था, तब तक उनके जो तन के अंदर लीला करने वाला स्वयं विष्णु भगवान थे, जिसको वासुदेव कहा गया। और जब द्वार के अंदर प्रवेश करते ही स्वयं परमधाम के आवेश शक्ति आती है और आवेश और खून शक्ति आती है। यहाँ कह रहे हैं वो सूरत की अक्षर आता, अक्षर की जो आत्मा है वो जो अनादि खेल देखने की इच्छा करते हैं, जो प्रेममय खेल देखने की इच्छा कर रही है, वो अक्षर की आत्मा अब वासुदेव जी के अंदर प्रवेश करती है और स्वयं धाम धनी के आवेश शक्ति भी उसके अंदर प्रवेश करते हैं। तब जाकर अब गोकुल की लीला प्रारंभ होती है। हमने कहा था शुरुआत में कि वो जो ब्रज में, गोकुल में स्वयं अपने आप को गोपियों के रूप में पाते हैं, कृष्ण जी का जो वासुदेव के रूप में है, उनका जन्म कब हुआ था? उनका जन्म हुआ था रात में, और उसी समय में गोपियां भी इस धरती पे आ गई थी। तो इसी समय पे जब उन्होंने ये देखा कि मैं कौन हूँ, मैं एक गोपियों के रूप में हूँ, तो वो स्वयं अपने प्रियतम को ढूंढती है। जब प्रियतम को ढूंढती है तो वो अपने आप को प्रियतम से अलग पाते हैं, तो व्याकुल होते हैं। लेकिन सुबह होते ही, भागवत में ये कहा गया कि सुबह होते ही वो नहाते हैं, वो श्रृंगार करते हैं, और जिस प्रकार से एक पत्नी अपने पति के लिए श्रृंगार करती है, उसी प्रकार से बालों पे फूल लगाती है, और वो चंदन और टीका लेते हुए अब कहाँ जाते हैं? स्वयं नंद जी के घर जाते हैं, जहाँ पे स्वयं अब कृष्ण जी आए हुए हैं, जिसके अंदर स्वयं Prannath जी लीला कर रहे हैं। तो इस प्रकार से वहां पे एक राज खुले गए कि जो गोपियां हैं वहां पे बच्चे के रूप में उत्पन्न नहीं हुए थे। हम ये सोचते हैं कि कृष्ण जी जिस प्रकार से एक छोटे बच्चे बालक के रूप में उत्पन्न हुए थे, लेकिन अब पता चला कि जो गोपियां हैं वो चल के आ रही और कोई ही माता पिता उनको नहीं ला रहे हैं। तो यहाँ पे वो प्रेम के रूप में प्रकट करते हैं, एक बालक के रूप में प्रेम करते हैं अपने प्रियतम के रूप में, लेकिन वहाँ पे हृदय जुड़ा हुआ है, वहाँ पे आत्मा जुड़ा हुआ है। यदि वो हर समय प्रेम भी करते हैं तो हमें यह सोचना चाहिए कि वहाँ पे कोई शरीर का संबंध नहीं है, क्योंकि एक ही उम्र के व्यक्तियाँ तो शरीर से प्रेम हो सकता है, लेकिन जो बड़े हो और जो छोटे हो वहाँ पे एक भाई बहन का रिश्ता हो सकता है, वहाँ पे एक पुत्र और माँ का रिश्ता हो सकता है। तो उसी प्रकार से वहाँ पे एक रिश्ता बन जाता है। और वहाँ लेकिन आत्मिक दृष्टि से देखा जाए तो एक आत्मा अपने प्रियतम की ओर बढ़ रही है और वो स्वयं इस धरती में आने के बाद भी वहाँ पे वो प्रेम ढूंढ रही है। यहाँ आने के बाद हम यहाँ पे क्यों आए थे? इस समय पे जब फिर से एक बार परमधाम हम जाते हैं, परमधाम में हमने यही कहा था कि हमें दुख का खेल देखना है। धनी ने हमें तीन बार मना किया और हमने कहा था फिर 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 धनी यह कहते हैं कि वहाँ जाने से तेरा जो शुद्ध है वो नहीं रहेगा और जो जागृत बुद्ध है और नीच बुद्ध है वो भी नहीं रहेगा। अब ये देखिए कि हम जब यहाँ पे गोपियों के रूप में आते हैं तो हमें ये पता तक नहीं कि हमारे प्रियतम कौन है। श्री कृष्ण जी के रूप में बाहरी तनु को हम देख रहे हैं, हमें कहाँ पे जाना है हमें ये पता नहीं, हमें घर का सुध नहीं है। उसी प्रकार से और हम बाद में धनी को किस प्रकार से गाली देते हैं, किस प्रकार से उनको परपुरुष कहते पुकारते हैं और उनसे दूर हो जाते हैं। तो यहाँ पे जो गोपियाँ हैं जिन्होंने जो इच्छा किया था वो पूर्ण हो रहा है। तो इस प्रकार जो खेल रची गई है वो पूर्ण होते हुए आगे।
और ऊपर बावन दिन।
और जिस प्रकार से ग्यारह बरस की लीला होती है और जो बावन दिन का भी लीला इसमें समावेश होता है। बावन दिन की लीला कहा जाता है विरह की लीला को, जहाँ पे वियोग की लीला होती है। स्वयं धामधनी यहाँ पे है और सखियाँ हैं गोपियों के रूप में, लेकिन बावन दिन तक जब उनको रूठने की बातें कही जाती है, कामी पुरुष कहा जाता है, तब स्वयं धामधनी ओझल हो जाते हैं और गोपियाँ बावन दिन तक वहाँ पे उनको ढूंढती है विरह।
तो इस प्रकार से जो प्रेम की लीला होती है वही तड़प है जो हमें आगे की ओर बढ़ाती है। योग दर्शन कहती है कि यदि हमें ध्यान में आगे बढ़ना है तो हमें क्या चाहिए? वो कहते हैं वैराग्य और अभ्यास के द्वारा ही हम साधना पद में आगे बढ़ सकते हैं। यदि किसी के पास वैराग्य ना हो संसार के प्रति और किसी के पास उस वैराग्य के लिए अभ्यास करने का ताकत ना हो, तो वो बंदा या बंदे कभी भी उस परमात्मा या परम योग तक नहीं पहुंच सकता। लेकिन जो तारतम की वाणी कहती है वो अलग है। तारतम की वाणी यह कहती है कि वैराग्य से सिर्फ क्या होता है, तप कर सकते हैं हम, Adi-Narayan तक तो पहुंच सकते हैं, लेकिन वो प्रेम है जो हमें कहां तक पहुंचाते हैं। प्रेम पहुंचावे मिने पलक। तो प्रेम के द्वारा ही हम क्या कहां तक पहुंच सकते हैं, स्वयं धाम धनी के हृदय में प्रवेश कर सकते हैं। धनी कहते हैं अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आ-, इत आए करो आराम। तो धाम धनी ये कह रहे हैं कि जो अर्श है वो स्वयं क्या है, तुम्हारा ही दिल है, जहां पे मैं परमधाम के रूप में निवास करता हूं। तो उस प्रकार से गोपियां जिस प्रकार यहाँ राज्य को ढूंढती है, वो कहीं और ना ढूंढते हुए स्वयं वृंदावन के गली पे ढूंढती है, वन जंगल पे जाती है और बिलोना करते हैं। तो इस प्रकार से जब बावन दिन की लीला होती है, इसके बाद तो स्वयं रास की लीला पे हम जाते हैं, लेकिन रास की लीला से पूर्व क्या हमने ब्रज की लीला को भी जाना या नहीं? कृष्ण जी आए, कृष्ण जी ग्यारह बरस बावन दिन तक लीला किया। तो ग्यारह बरस बावन दिन के अंदर भी क्या-क्या घटना होती है, यदि परमधाम से आए हुए उस सखियां हैं तो उनको क्या करना चाहिए? जेती कहीं इन ब्रह्मशिष्ट, यदि कोई भी ब्रह्मशिष्ट ये है तो उनको क्या करना चाहिए? पूर्ण प्रेम, पूर्ण प्रेम धाम धनी दृष्ट, ये कहा गया है कि धाम धनी के ऊपर वो दृष्टि बनाए रखे, चाहे वो कोई भी लीला करते हों, वो प्रेम में लीला ही होगा। तो यहाँ पे जब ग्यारह बरस की लीला के अंदर हम देखें, हम वहाँ पे चलते हैं जब कृष्ण जी को कृष्ण जी के रूप में कहा गया। पहले वसुदेव थे, दो भुजा स्वरूप, जब आवेश स्वरूप की लीला हुई, अब वहाँ पे गर्गाचार्य करके ऋषि आते हैं। गर्गाचार्य नंद के घर में आने के बाद यहाँ पे ये हमें दिखाई देते हैं कि नंद जी अब गर्गाचार्य जी को प्रणाम करते हुए ये कहते हैं कि आप स्वयं मेरे पुत्र को नाम देने के लिए आए हैं। हमें ये सबको पता है कि पूर्व युग में सोलह संस्कार होते थे। सोलह संस्कार के रूप में एक संस्कार है जो नाम संस्कार के रूप में कहा जाता है। या तो वैदिक भाषा में दयानंद जी लिखते हैं, महर्षि दयानंद जी, कि ग्यारह दिन की उम्र पे या तो एक सौ एक दिन के उम्र पे या तो एक साल के समय में नाम दे देना चाहिए, नामकरण करना चाहिए। तो उसी प्रकार से जब गर्गाचार्य जी आते हैं नंद के कहने पे, तब वहाँ पे नंद जी गर्गाचार्य जी से प्रार्थना करते हैं कि मेरे पुत्र को नाम दिया जाए। लेकिन गर्गाचार्य जी अब एक शंका करते हैं अपने जो कार्य है, यदि मैं नाम भी दूंगा तो जो कंस है उसको पहले ही वो क्या कर रहा है, दस दिन के अंदर जो भी पुत्र जन्म लिया है उसको मारने के लिए उन्होंने पूतना से लेकर वगासुर और अनेकों असुरों को भेजा है। तो यदि उनको पता चले कि मैं स्वयं आकर तेरे पुत्र को नाम दिया है तो तेरे पुत्र को जिंदा वो नहीं छोड़ने वाले, तो क्या किया जाए? तब जाकर नंद जी कहते हैं कि ना मेरे सगे संबंधी को पता चले, ना ही किसी को और को पता चले, आप गौशाला पे जाके धीरे से स्वस्ति वाचन करते हुए आप उनका नाम दे दीजिए। तब जाकर वो नाम देने के लिए तैयार होते हैं और खुश होते हैं। तो नाम वो देने के लिए तैयार होने के बाद वो कहते हैं कि ये जो लड़का है वो सिर्फ इसी युग में जन्म नहीं लिया, उसने पूर्व जन्म में भी अनेकों जन्म ले चुका है। उस समय पे ये रंग उसका कैसा था, रक्त वर्ण का भी था, उसका रंग नीला भी था, लेकिन इस युग में इस समय पे काला रंग अर्थात कृष्ण रंग होने के कारण इसका नाम क्या रख दिया जाता है, कृष्णा रख दिया जाता है। इसका नाम आज से कृष्ण है कहा जाता है। तो उसी कृष्ण के नाम को लेकर हम जपते हुए किसको याद करते हैं? यहाँ पे ध्यान देने योग्य विषय है कि कृष्ण नाम वहाँ पे गर्गाचार्य जी आत्मा को नहीं रख रहे हैं। नाम होता है हमेशा शरीर का, और शरीर के नाम को पुकारा जाता है, आत्मा का कोई नाम नहीं होता। लेकिन आज के समाज इतना अंधा हो चुका है कि हम आत्मा को भी एक नाम देते हैं और यही कहते हैं कि वो जो शरीर है वही कृष्ण है और कृष्ण को ही परमात्मा के रूप में मानते हुए चलते हैं और उसी कृष्ण से हम ये आस रखते हैं कि वो भी पार करा दे। लेकिन आगे बीतक में यदि हम देखें, धनी श्री देवचंद्र जी के जो स्वरूप है उसको तक बाल मुकुंद जी क्या कहते हैं, तुमको इन स्वरूप की भई नहीं पहचान। तो जब इन स्वरूप की पहचान तुम्हें नहीं हुआ तब उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि मैं मूर्ति देना नहीं चाहता, तब जाकर मैं अदृश्य हुआ। जब उन्होंने ये तक कह दिया तो हमें ये पता होना चाहिए या नहीं कि स्वयं जो कृष्ण जी हैं, बाल मुकुंद जी ही तो हैं। स्वयं जो कृष्ण जी हम यहाँ दुनिया के लिए कह रहे हैं, जो गीता के रूप में कहा वर्णन करते हैं, वो कौन है? यही इसी दुनिया के कृष्ण जी तो हैं। लेकिन जो आवेश शक्ति जो सूरत अक्षर की आया हुआ है, हाँ, यदि उसको लेते हुए हम पकड़ते हुए हम आगे बढ़ते हैं तब जाकर हम कह सकते हैं कि हम परम धाम तक पहुंच सकते हैं। यदि स्वर्ग में कौन रहते हैं? स्वर्ग में इंद्र रहते हैं। इंद्र स्वर्ग तक की रास्ता दिखा सकता है। यदि हम इंद्र को पूजन करते हैं तो हम कहाँ तक पहुंचेंगे? इंद्र के सुख तक पहुंचेंगे। उसी प्रकार से जो इस ब्रह्मांड में ब्रह्मा, विष्णु और महेश कहे जाते हैं, जिसका ध्यान हर कोई आज कर रहा है। श्रावण का मास है, कावड़ की यात्रा करते हैं, शिव जी के ऊपर जल चढ़ाते हैं। वो स्वयं शिव जी ध्यान तपस्या में लगे हुए हैं और वो भी परमात्मा की खोज करते हैं। लेकिन फिर भी हम हैं जो वैकुंठ जाना चाहते हैं। विष्णु भगवान है शेष नारायण में सोते सोते वो कुछ चिंतन करते हैं और लक्ष्मी जी पूछते हैं कि आप किसका चिंतन कर रहे हो। और लक्ष्मी जी को जब ये पता नहीं चलता और विष्णु भगवान ये नहीं बताते, वो भी सात कल्पांत तक वो तपस्या करते हैं और फिर भी उनको कुछ पता नहीं चलता। और फिर भी हम उसी विष्णु भगवान के अवतार को पूजन करना चाहते हैं कृष्ण के रूप में ही, और उस कृष्ण को पूजते हुए हम वैकुंठ जाना चाहते हैं। अब इस प्रकार से जब हम ये लीला में रहते हुए तारतम्य ज्ञान को प्राप्त करने के बाद भी यदि कृष्ण जी के अवतार को ही पूजते रहें तो हम कहाँ तक पहुँचेंगे? ये वाणी कह चुका है कि हम जहाँ तक पूजते हैं, यदि हम भूत को पूजते हैं तो भूत के ही योनि में जाते हैं, और जिस भगवान को हम पूजते हैं उसी योग में जाते हैं, लोक में जाते हैं। तो इसी प्रकार से यदि हम अक्षर ब्रह्म को, सुरताओं को देखते हैं तो ईश्वरीय सृष्टि है जो ज्ञान रूप से आई है और अक्षर ब्रह्म तक पहुंचेंगी, योग माया के ब्रह्मांड तक पहुंचेंगे, वो परमधाम तक कभी नहीं पहुंच सकते। और जो ब्रह्म सृष्टि है जो हमेशा परमधाम के ही रहेंगे, जिसका निस्बत परमधाम से जुड़ा हुआ है, वो कभी भी इस मायावी खेल के भगवानों से इच्छा नहीं करेंगे। वो सम्मान जरूर करेंगे, उनके व्यक्तित्व को पूजन करेंगे, लेकिन उनको पति मान के कभी भी आराध्य नहीं बनाएंगे। तो इस प्रकार से जब कृष्ण जी का नाम जुड़ जाता है तब जाकर उनको कृष्ण के रूप में बताया जाता है। और कृष्ण क्या-क्या लीला करते हैं। कृष्ण को मारने के लिए अब कंस अपना पहला अस्त्र चलाता है और पहला अस्त्र के रूप में पुतना को भेज, भेजा जाता है। पुतना कौन है? एक राक्षसी है, जो एक शरीरधारी राक्षसी जो हर बच्चे को मारना चाहती है। यहाँ पे लीला इस प्रकार से बताई गई है कि पुतना स्वयं अपने आप को सुंदर रूप से धारण करती है और जब सुंदर रूप धारण करते हुए जब वो गोकुल में प्रवेश करते हैं तो वहाँ पे जो ग्वाल होते हैं रक्षा करने के लिए, वो भी सुंदर रूप देखकर मोहित हो जाते हैं, तब जाकर वो प्रवेश करने के लिए मना नहीं करते। उसी प्रकार जब स्वयं नंद के घर पे यशोदा मैया के कक्ष तक आ जाती हैं, तब भी सब लोग मोहित होने के बाद उनको ये मना नहीं किया जाता है और वो स्वयं कृष्ण जी को अपने गोदी में उठा लेते हैं। और जब गोदी में उठाते हैं, वो मारने की इच्छा से अपने स्तनपान कराने के लिए आगे बढ़ाती है, जहाँ पे वहाँ विष लगाया हुआ है और छोटा सा बालक है जिसको कुछ पता नहीं, ये हर कोई मैया सोच रही, लेकिन वो कृष्ण जी के अंदर स्वयं अक्षरातीत लीला कर रहे हैं। तो जब वो दूध पीने के लिए आगे बढ़ते हैं तो वो सिर्फ विष नहीं पीते, वो स्वयं दूध के साथ-साथ प्राण भी उनका खींच लेते हैं। जब प्राण खींच लेते हैं तो वहाँ पे पुतना ढेर साई हो जाते हैं, अर्थात वो मर जाते हैं। लेकिन उनका जो पुतना का आत्मा है वो क्या हो जाते हैं? वो स्वयं अखंड रूप में अखंड होता है। तब जाकर ये ब्रह्मा जी को भान होता है कि ये कौन व्यक्ति आया हुआ है दुनिया में, कि कोई इसका वध कर रहा है और वध करने के बाद ये जो पुतना है वो अखंड कैसे हो रहा है।
तो इस प्रकार के जब स्वयं वहाँ पे जो प्रश्न ब्रह्मा जी करते हैं तो एक इच्छा से वो नीचे धरती पे प्रकट होते हैं और देखते हैं कृष्ण जी क्या लीला कर रहे हैं। तो जब कृष्ण जी के लीला को वो देख रहे हैं तो वो छोटे से बालक हैं, ग्वाल बालों के साथ खेल रहे हैं, वो जूठा भी खा रहे हैं, वो खेल रहे हैं बंदरों के साथ, अपने बच्चियों के साथ। तब ब्रह्मा जी को लगता है कि जो व्यक्ति ये हम सोचते हैं, जो पार की शक्ति आई हुई है ये कहा जाता है, वो गलत हो सकता है। तब वो यही सोचते हुए फिर से एक परीक्षा लेना चाहते हैं। वो खुद को यही सोचते हैं कि मैं ब्रह्मा हूँ और इस ब्रह्मा के क्या हूँ, सृष्टिकर्ता के रूप में मैं रचना करता हूँ। तो इसी प्रकार से वो ग्वाल बालों तथा बछिया को एक बरस के लिए छिपा देते हैं। लेकिन कृष्ण जी स्वयं परमात्मा है, जहाँ उन्होंने क्या करते हैं, वो ग्वाल बालों के रूप धारण करते हैं और बछिया के रूप में भी वो अपना रूप बना लेते हैं। तो एक साल तक इस प्रकार से जो प्रेममयी लीला वहाँ पे चलती है, तो पूर्णतया ब्रह्मा जी थोड़ी देर अपने धाम से जाने के आने के बाद उनको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा क्षण ही बीता हुआ है, लेकिन वहाँ का एक क्षण इस दुनिया का एक साल है। तो यहाँ एक साल बीत जाता है और एक साल के बाद जब यहाँ पे आकर वो देखते हैं तो वहाँ वो सिर्फ इतना देखते हैं कि ग्वाल बाल भी उसी प्रकार से खेल रहे हैं और जो बछिया मैंने योग माया में रखा था वो भी क्या है, वो भी वहीं पे घास चर रहे। तो उनको लगता है कि जो मैंने रखा हुआ चीज़ था क्या वो असली है या नकली है। तो जब वहाँ पे जाकर चेक करते हैं तब वहाँ उनको पता चलता है कि दोनों स्वरूप अलग नहीं दिख रहे हैं। तब उनका जो भ्रम है, अब जो शक है पूर्णतया से अब उनको ये एहसास होता है कि ये कोई सामान्य व्यक्ति नहीं कर सकता। तब जाकर वो सामने आते हैं। सामने आकर उस स्वरूप के प्रसाद के रूप में कुछ पाना चाहते हैं, चाहे वो मछली के रूप में हो, चाहे एक पंछी के रूप में हो, लेकिन फिर भी उनको कोई प्रसाद नहीं मिलता। तब जाकर वहाँ पे फिर से एक लीला घटाई जाती है कि स्वयं वो परमात्मा अनंत ब्रह्मांड से, ऐसे कहा जाता है कि अनंत ब्रह्मा जी को बुला लेते हैं। और जब वो स्वयं अनेकों ब्रह्मा को देखते हैं तो जो अपने अंदर का अहम है वो मिट जाता है। तब जाकर वो चरण पड़ता है और माफी मांगता है।
तो ये स्वरूप है ब्रह्मा जी जिसके चरण धूलि को पाना चाहते हैं, जो विष्णु भगवान जो अवतार के रूप में आना चाहते हैं और स्वयं जो शिव जी है वो उस परमात्मा को पाना चाहते हैं। उस कृष्ण जी के अंदर बैठे हुए उस परमात्मा को हम पूजते हैं। वो गोपियां पूजती हैं, वही गोपियां जो प्रेम करती हैं और लीला करते हैं। तो इस प्रकार से आगे बढ़े।
काल माया ब्रह्मांड में।
तो इस प्रकार से जो काल माया के ब्रह्मांड में यह घटना हो रही है, तो यही ब्रज की लीला है। ब्रज की लीला बहुत विस्तार रूप से कहा जाए तो हम शिव जी की एक लीला को भी कह सकते हैं। भागवत के मैंने ही थोड़ा सा कल एक कहानी देखा था, तो वहाँ पे जो शिव जी के वर्णन किया गया है वो मुझे बहुत पसंद आया। उसमें इस प्रकार से वर्णन करते हैं कि शिव जी कौन है, एक कैलाश में बैठने वाले ध्यानी पुरुष, जो अब उनको पता चलता है योग बल से कि कोई पार का शक्ति आया हुआ है और उसका दर्शन मुझे करना ही चाहिए। तब जाकर वो कैलाश पर्वत से चलते हुए, उस समय में ना गाड़ी था ना ट्रेन थी, तो उस समय वो चलते हुए ही कहाँ तक आते हैं, गोकुल तक वो चलते हुए आते हैं। और गोकुल में जब द्वार के सामने पहुंचते हैं तब वो यशोदा मैया को पुकार लगाते हैं। जब यशोदा मैया सामने आती है तो वहां पे शिव जी को देखते हैं कि एक जटाधारी बाबा आया हुआ है, कपड़ा पूरा फटा हुआ है और ऐसा लगता है कि खाने को इसको कुछ मिला नहीं है। तब यशोदा मैया ये पूछती हैं कि बाबा कुछ चाहिए तो बताओ, मेरे घर पे पुत्र हुआ है और आज यदि तुम चाहो तो मैं हीरा मोती दे सकती हूँ, चाहो तो लत्ते कपड़े दे सकती हूँ, चाहे तो मैं तुम्हें गाय भी दान कर सकती हूँ, तुम क्या चाहते हो? लेकिन शिव जी कहते हैं मैया तू कुछ और भी छुपा रही, हीरा से भी बहुमूल्य चीज है तेरे पास और तू वो दिखाना भी नहीं चाहती। तो यशोदा मैया थोड़ा भौचक्कर होती है और तब जाकर वो पूछती है कि मैंने क्या छिपाया और तुझे देखना क्या है। तब जाकर वहां पे यशोदा मैया को कहा जाता है कि तेरा घर में एक पुत्र हुआ है, उसी पुत्र के चेहरे मुझे दिखा दे, उसी को देखने के लिए मैं कैलाश पर्वत से लेकर यहाँ तक आया। लेकिन जब माँ है, अपने पुत्र हुआ है, उसको कोई भयावह एक व्यक्ति आता है, उसको हाथ में कैसे सौंप दे? तो एक मोह के कारण, एक प्रेम के कारण वो कहती है नहीं मैं तुझे दर्शन नहीं देने वाला। तब जाकर भगवान कहते हैं मैं हठ योगी हूँ और मैं यहीं पे बैठ जाऊंगा, तू किसी ना किसी दिन तो यहाँ पे लल्ला को गोदी में बैठा के तो किसी ना किसी दरवाजे तो लाएगे ही।
तो शिव जी जब ये कहते हैं तब यशोदा मैया क्या कहती हैं, वो कहती हैं हमारे घर पे अनेकों दरवाजे हैं, तू जिस दरवाजे पे बैठेगा मैं उस दरवाजे से कभी नहीं लाऊंगा, मैं दूसरे दरवाजे से लाऊंगा। तो इस प्रकार से जब फिर से वो शिव जी को मना कर देते हैं तब फिर शिव जी कहते हैं कि किसी ना किसी दिन इनका शादी तो होगा, और जब शादी होगा इनको ब्याह करना पड़ेगा, और ब्याह करते हुए जब ये बाहर निकलेंगे तब मैं इनका दर्शन कर ही लूँगा। तब वो कहते हैं कि मैं मेरा लाला का कभी शादी भी नहीं कराऊंगा यदि तू मेरे द्वार पे खड़ा रहेगा। तब जाकर वो निराश होकर थोड़ी देर बाहर बैठ जाते हैं। तब यशोदा मैया वहाँ पे अंदर जाती है दूध पिलाने के लिए। शिव जी अंदर ही अंदर पुकार करते हैं कि मैं इतना दूर से कैलाश से आया हूँ, हे प्रभु मुझे आपके दर्शन करा दो। तब जाकर जब स्वयं परमधाम से शक्ति आए हुए उनको ये पता चलता है, तब वहाँ पे एक लीला होती है, वो रोना शुरू कर देते हैं, बहुत चिल्लाते हैं, दूध पिलाते हैं, वो दूध पीने के लिए तैयार नहीं। अब वो जोर जोर से रो रहे हैं तो गोपियां भी वहाँ पे दौड़ के आ जाते हैं। जब लल्ला कुछ रो रहा है तो गोपियों के जो प्रेम है वो भी रोने लगती है और वो कहती हैं कि इसको कोई भूत और या पिशाच लगा होगा। तो वो कहती है कि इसको झाड़ फूक से ही कुछ कर सकते हैं। तब जाकर वहाँ पे अब वो यशोदा मैया कहती हैं कि गोपियाँ बता, उपाय बता कि किस प्रकार से मैं इसके भूत और पिशाच को उतार सकूं। तब वो कहती हैं कि कोई तांत्रिक हो तो हाँ ये भूत और पिशाच को उतार सकते हैं। तब जाकर गोपियां जब बाहर जाती हैं और शिव जी को वहाँ पे बैठे हुए देखते हैं, देखने में वो कैसे दिख रहे हैं, तांत्रिक के रूप में ही दिख रहे हैं और मौन ही मन कोई मंत्र जप रहे हैं ऐसा लग रहा है। तब जब गोपियां सामने जाकर ये पूछते हैं क्या आपको भूत भगाना आता है, तब वो मुस्कुरा कर कहते हैं कि वो लाला ने एक लीला कर लिया है और उस लीला में मुझे भी अब नाटक क्या करना है, समावेश हो जाना है। तो वो कहते हैं हाँ मुझे सब कुछ आता है, क्या हुआ? तब जाकर शिव जी को अब स्वयं यशोदा जी अपने कान्हा को लेते हुए सामने आते हैं और तब जाकर सामने आते ही अब वो हंसने लगते हैं। तब शिव जी ये कहते हैं कि जो कान्हा आते ही तेरे सामने मुस्कुराने लगा, ये मंत्र तभी काम करेगा जब ये पुत्र मेरे हाथ में आएगा, वरना ये हमेशा जब तक अभी मैं हूँ भूत पिशाच दूर रहेंगे, लेकिन जब मैं दूर हो जाऊंगा तब फिर से ये पिशाच तेरे पुत्र के ऊपर आ जाएगा और वो रोने लगेगा।
तब यशोदा मैया कहती हैं, चलो ठीक है, अब मेरे पुत्र के लिए मैं करने के लिए, देने के लिए तैयार हूँ। तब जाकर यशोदा मैया अपने पुत्र को उनके हाथों में रखते हैं और शिव जी अब वहाँ पे रोने लगते हैं, भावुक हो जाते हैं, क्योंकि एक पार की शक्ति आई है और जिस पद्मासन में इतने वर्षों तक उन्होंने तपस्या किया वो फल आज उनको मिल रहा है, तो उनको हृदय से ही वो उमंग उठा है। तब जाकर वो कृष्ण जी के अंदर बैठे हुए शक्ति को पहचान रहे हैं और भावुक हो रहे हैं। तो इस प्रकार से ये लीला व्यतीत होता है। अनेकों यहाँ पे लीला होने के बाद जब ब्रज की ग्यारह बरस बीत जाते हैं, वहाँ के माखन चोरी से लेकर गोपियों से होने वाले झगड़ाए हैं वो भी प्रेममय लीला के रूप में होते हैं। गोपियाँ हर समय श्री कृष्ण जी को ही याद करते हैं, चाहे वो खाना बनाती समय हो या चाहे गृहस्थ के काम में लगी हुई। तो वो गोपियां हैं जो परमधाम की वो लीला कर रही है यहाँ बैठे बैठे। यहाँ पे धामधनी कह रहे हैं कि वो ब्रह्म सृष्टि का लक्षण क्या है। वो लक्षण यही है उनका कि वो इस संसार में बैठे हुए भी उस धनी के चरण कमल को कभी भी नहीं त्यागेंगे। तो इस प्रकार से गोपियां भले ही खुद के स्वरूप के विषय में पता नहीं, खुद मैं आत्मा हूँ पता नहीं, और मेरे धनी स्वयं परमात्मा है ये तक पता नहीं, फिर भी एक रस लगी हुई है कि अंदर मैं गोपी हूँ और वो स्वयं कृष्ण जी हैं, और कृष्ण जी को याद करते करते वो अपना कार्य करते हैं। तब जाकर ग्यारह बरस के बाद अब बावन दिन का वियोग होता है, और बावन दिन के बाद जब रास की लीला प्रारंभ होती है, वो क्या होती है और किस प्रकार से होती है वो हम कल जानेंगे। तो इस प्रकार से आज हमने ब्रज की लीला के अंदर होने वाले छोटे-छोटे घटनाओं का ही वर्णन किया है। यदि इसमें भागवत में दसवां स्कंद यदि आप पढ़ना चाहो तो दसवें स्कंद के अंदर ये जो वर्णन हम अभी कर रहे थे वो उसमें मिलता है। तो यदि वहाँ पे सिर्फ हमने तीन चार विषयों को लिया, लेकिन वहाँ पे लगभग पचास से भी ज़्यादा विषयों के विषय में वर्णन है। तो आप लोग उसको खुद पढ़ें और हम अपनी लीलाओं को जानें कि हम किस प्रकार से इस योग माया से लेकर हम इस धरती पे आए, काल माया के ब्रह्मांड में जो ग्यारह बरस और बावन दिन की भी जो लीला हुई उसमें हमने क्या क्या किया और किस प्रकार से हम धनी के लिए तड़पे और किस प्रकार से हम तुरंत धनी के बुलाने में रास पहुंच गए, तो उस लीला को समझना ही चाहिए। तो इसीलिए ब्रज की उस लीला को याद करते हुए अब हम इस वाणी को यहीं पे विराम करते हैं और अब चौपाई दोहराएंगे।
पहले ग्यारह बरस।
पहले ग्यारह बरस।
और ऊपर बावन दिन।
और ऊपर बावन दीना।
काल माया ब्रह्मांड में।
काल माया ब्रह्मांड में।
खेले मिले निज जन।
खेले मिले निज जाना। खेले मिले निज जान।
खेले मिले निज जन।
खेले मिले निज जाना। बोले श्री Prannath.
बोले श्री Prannath प्यारे की जय।